क्रिकेट की दुनिया यानि गेम आफ क्रिकेट में आपका स्वागत है। गेम आफ क्रिकेट में आपको सबसे पहले मिलेंगी क्रिकेट से जोड़ी हर छोटी और बड़ी ख़वर। ICC महिला T20 World Cup में भारत और बांगलादेश के बीच मुकाबला खेला गया, जिसमें टीम इंडिया ने बांगलादेश को 18 रनों से हरा दिया। शेफाली वर्मा की दमदार पारी और पूनम यादव की फिर्की के जादू से टीम इंडिया ने आसानी से मुकाबला जीत लिया। अब भले मैच में सब की नजरे शेफाली वर्मा और पूनम यादव पर रही। मगर इस दोरान क्रिकेट फैंस की नजरों में तो बस एक बांगलादेशी खिलाडी चाही रही। ये बांगलादेशी खिलाडी है जहानारा आलम जो की हर बार की तरह इस बार भी मैच के दोरान आखों में काजल लगा कर पहुंची थी। जिसके कारण वो सोशल मीडिया पर क्रश गर्ल बन चुकी हैं। लोग उनकी खूप तारीफ कर रहे हैं। भारत की खिलाफ जहानारा कुछ खास नहीं कर बाई और गेंद बाजी में भी वो महंगी साबित हुई। उन्होंने चार ओगर में 33 रन पिटा दिये, वहीं बल्ले बाजी में भी वो सिर्फ 10 रन बना कर आउट हो गई। लेकिन पूरे मैच में वो अपने काजल की वज़े से सुर्ख्यों में बनी रही। सोशल मीडिया पर लोग उनकी तारीफ में कसीदे कस रहे हैं। जैनलिस्ट और कॉमेंटेटर मेलिंडा फेरन ने जहानारा के लिए लिखा। मैं जानना चाहती हूँ कि वो कौन सा आईलाइनर लगाती है ताकि मैं भी उसे इस्तमाल कर सकूँ। वही एक यूजर ने लिखा जहानारा को प्लेयर ओफ दा मैच मिलना चाहिए। वही एक और सोशल मीडिया यूजर ने लिखा जहानारा की आँखों में आईलाइनर कितना अच्छा लग रहा है। वही एक यूजर ने लिखा जहानारा आलम को क्रश ओफ दा मैच आवोर्ड मिलना चाहिए। क्रिकट के हर नई अपडेट के लिए गेम आफ क्रिकट को सब्सक्राइब करें और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि सिर्फ आपको मिले गेम आफ क्रिकट की हर खबर सबसे पहले।